कि नमस्का दोस्तों जीके अर्दुसार यूट्टूब चैनल में आपका एक बाप फिर स्वागत है आज हमारे जीके में टाफिक है सौर मंडल चलिए सौर मंडल के बारे मताते हैं आपको देके सौर मंडल जिसमें हम लोग ढblesे सौर मंडल में ग्रहों की संक्या कितνी है आठ सौर मंडल में ग्रहों की संक्या कितनी है आठ अब देखे आठ में कौन है बूद, सुक, पिर्थिवी, मंगा, ब्रैसपति, सनी, अरोन, वरुण यह 8 ग्रह है सौर मंदल में पाले जो था 9 ग्रह था और अंतिम ग्रह के यां कौन था यम जो यम जो है अब ग्रहों की सरी में नहीं आते है यानिकी इसको बावना ग्रह की सरी लायागा इसका कारण क्या था यां को क्यों आठाएगा 2006 प्राग सम्मेला मुआ था वहां पर जो है इसकी परिवासा दी गई लेकि ग्रहों की परिवासा यह कि यह जो है सूरी की चारोर अपनी कच्छा में ही चक्र लगाते है अपने सूरिक चारोर अपनी कच्छा में चकर लागाते ये उसको ग्रह कायाता है और ग्रह ये था यम ग्रह ये अपने कच्छा से चकर लगाते लगाते किसी दूसरे की कच्छा में ये घुसाता था इसलिए ये जोए ग्रहों की सेड़ी से इसको अटा दिये गया और टूटल बचे है आठ सवर मंड़ में तितने ग्रह है आठ अब इसमें कोस्टन पूछता है कि सबसे सूरी के नदिक कौन सा ग्रह है तो आपका हुज आएगा बुद्ध, बुद्ध यानिक सबसे नदिक ग्रह हैं बुद्ध अब इसमें कई प्रकार की क्वेशन कूल सकता है कि प्रतिविक के न दौ ग्रहों के बीच में स्थित हैं आपका एंसे जाएगा शुक्र मंग्या के यह सूर्ष और पिंद्धिवी के बीच में कौन से दग्रा और व्हाँ l teras vicdaya music bands जान आप देखें इसके बाद इसमें कोसंट पूछता है कि पिर्धिवी यानि सूर्ष से सबसे अधिक दूरी वर्व हो गया सबसे नदिक बुद्ध हो गया आप देखें इसमें पूछता है कि सूरी ग्रहान इसमें आता है तोसन सूरी से सूरी ग्रहान कब लगता है तो इसमें देखें सुर मंडेल में सूरी ग्रहान यानि सूरी और पिर्थिवी के बीच में सूरी ग्रहान कब लगता है और इसी तरह चंद्र ग्राह क्या है जब पिर्थिवी और सुरी की बीच में जो है चंद्रमा आ जाती है तो यह जो है सुरी ग्राह का लाता है आप देखे इसमें ग्राहों की संख्या पूछता है कि किसके उपग्राह सबसे अधिक है आप देखे बुद्र का कोई उपग्रा नहीं है इसके अलाब पिर्थिवी का उपगरा जो है यह उपगरा है पिर्थिवी का उपगरा एक है चेंद्रबान मंगल का दो उपगरा है ब्रेस्मती का सबसट उपगरा है सनी का बासट उपगरा है अरुन का जो है सबसे अधिक उपग्रह है उपग्रह तो ब्रेस्पति का सबसे अधिक उपग्रह है अब इसे पूछता है कि सबसे बढ़ा ग्रह कौन सा है तो सबसे बढ़ा ग्रह यह हो जाएगा आपका ब्रेस्पति और सबसे छोटा ग्राव क्या होगा यह हो जाएगा आपका बुद्ध यानि सबसे बढ़ा ग्राव यह भाली ग्राव ब्रेस्पति है और सबसे छोटा ग्राव बुद्ध सबसे कम समय में कम चकर लगाता है यानि बुद्ध सुरिती परकरमा सबसे कम समय में कर लाता है बोड कितने दिन में इसका एग्जेक्ट है 87.9 छो दिन यह आपका इसका एंसर देगा कहिं ने किताब है 28 दिन में और सबसे अधीक दिन में याइनि जो सबसे दूर होगा सबसे अधीक दिन में चेकर लाएगा तो कौन है वरू कितना है 146.9 वर्स 146.9 वर्स यह जो है समय लेता है आप देखे इसमें 146.9 वर्स में यह समय लेता है इसके बाद इसमें आपको कोशन अकार की द्रिष्टी से बड़ा और छोटा यानि अकार में बड़े से छोटे के ग्राव कौन कोंसे है सबसे बड़ा ग्राव ब्रिस्पति उसके बास सनी अरोन वरोन फिर्थवी सूक्र मंगा बुद यानि आपके की बिसे सबसे छोटा बुद और सबसे बड़ा ब्रिस्पति अब देखे इसे पूछता है कि सबसे चम्कीला ग्राव कोंसा है सुक्र सबसे चम्कीला ग्राव कोंसा है सुक्र ग्राव है अब सुक्र ग्राव को जो है साज कतारा, भोर कतारा, सायमकाव कतारा के नाम से भी जाना जाता है ये थे आपके सौर मंदल उमिद करते हैं कि ये वीडियो आपको पसंद आया है पसंद आई इसको लाइप करतीजिए अधिस फ्रेंड अभी तक मेरा चैनल जीके अर्दिव सर यूटूब पर सब्क्राइब ने के इसको सब्क्राइब करतीजिए सब्क्राइब करने कोई चानल ये विल्कुल फ्री है धन्यवाद